साथियों, HealthCareToday में आपका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही कॉमन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पे चर्चा करना चाहते हैं कि लोगों का क्वेश्चन होता है, क्या डायलिसिस से लंबी और स्वस्थ आयु संभव है? क्योंकि जब भी ये डिसीजंस लेने की बात आती है कि किसी की किडनी अब इरिवर्सिबली फेल हो गई है और ज़िंदगी को चलाने के लिए, सर्वाइवल के लिए डायलिसिस या ट्रांसप्लांट ज़रूरी है, तो ऐसे में सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि दोनों की संभावनाएँ क्या हैं, दोनों से कितनी ज़िंदगी एक्सपेक्ट की जा सकती है। तो पहली बात तो हम ये बोलेंगे कि ज़िंदगी एक तो ईश्वर के हाथ में है, लेकिन जहाँ तक क्वालिटी ऑफ लाइफ का सवाल है, जहाँ तक प्रोलॉन्गेशन ऑफ लाइफ का सवाल है, उसमें दोनों ही विधाएँ, चाहे डायलिसिस हो चाहे ट्रांसप्लांट हो, उसके अपने अपने फ़ायदे नुकसान हैं। लेकिन कई बार ये नॉर्मली बोल दिया जाता है डॉक्टरों द्वारा भी या पब्लिक द्वारा भी कि नहीं, ट्रांसप्लांट बेस्ट है, फर्स्ट चॉइस ट्रांसप्लांट होनी चाहिए। लेकिन हम लोग देखते हैं कि कई बार आप चाह के भी ट्रांसप्लांट नहीं करा पाते, जैसे पेशेंट की वो एज ज़्यादा हो, सत्तर साल से ऊपर का हो, या उसमें diabetes, heart disease, lung disease या लीवर डिजीज़ काफ़ी कंप्रोमाइज़ पोजीशन में हो और दोनों ही चीज़ें संभाल पाना मुश्किल हो तो ट्रांसप्लांट नहीं हो पाता, या डोनर की अवेलेबिलिटी ही ना हो। अपने यहाँ देश में बड़े कड़े कानून हैं और लिविंग डोनर जब तक फैमिली रिलेटेड नहीं है तब तक नहीं हो सकता, तो हमें अंत में डायलिसिस पे जाना पड़ता है। और ऐसे में ये क्वेश्चन फिर आता है कि डॉक्टर साहब कितना संभावनाएँ हैं इस मरीज़ के लंबे चलने की या स्वस्थ चलने की या क्वालिटी पूर्ण या अपने काम कर सकते हैं कि नहीं, अगर वो यंग है तो क्या उनकी फर्टिलिटी बनी रहेगी कि नहीं, या वो नॉर्मल ऑफिस वर्क या बिजनेस कर सकते हैं कि नहीं। तो हमारा ये पर्सनल अनुभव और पूरे ही नेफ्रोलॉजी कमेटी का ये अनुभव है कि हज़ारों और लाखों पेशेंट्स इसमें सफलतापूर्वक डायलिसिस लंबे समय तक कर रहे हैं। यहाँ तक रिकॉर्डेड हिस्ट्री में हमारे अपने पेशेंट बीस से पच्चीस साल तक तो चल ही रहे हैं, लेकिन कुछ पेशेंट्स वर्ल्ड वाइड अगर हिस्ट्री आप देखें तो चालीस से पैंतालीस साल तक लोग डायलिसिस करा चुके हैं और एक इंस्टेंस में तो चालीस साल बाद उसका ट्रांसप्लांट हुआ। एक व्यक्ति, एक डॉक्टर खुद थे अमेरिका में, उनका उस समय अमेरिका में भी डायलिसिस सुविधाएं बड़ी अच्छी नहीं थी, उन्होंने इंग्लैंड में जाके शुरू किया डायलिसिस और चालीस साल बाद उनको ट्रांसप्लांट के लिए डोनर की संभावना मिली और कैडेवर डोनर से ट्रांसप्लांट हुआ। और वो वर्ल्ड नेफ्रोलॉजी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने खुद प्रेजेंटेशन दिया कि पचपन साल बाद, डिजीज़ के डायग्नोस होने के पचपन साल बाद भी वो स्वस्थ और समृद्ध रहे।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल TheHealthcareToday और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
आज भी अगर आप रेगुलर डायलिसिस कर रहे हैं, एक अच्छे सेंटर पे और अच्छे नेफ्रोलॉजिस्ट के अधीन कर रहे हैं और धीरे धीरे करके और स्पेशलिटीज़ में भी प्रोग्रेस हो रही है, जैसे अगर किसी का ब्लॉकेजेस है हार्ट में वो ठीक हो रहे हैं, ब्रेन के स्ट्रोक्स ठीक हो रहे हैं, अगर लीवर डिजीज़ ठीक हो रही है, combined liver kidney and pancreas transplants हो रहे हैं, तो लंबे समय से तक डायलिसिस करना बहुत ही संभव है और ये रियलिटी में हो रहा है। तो एटलीस्ट 15 से 20 साल तो कहीं नहीं गया है, लेकिन अगर यंगर साइड का पेशेंट है और सुविधाएं उसके पास और ट्रांसप्लांट की सुविधाएं नहीं हैं तो वो डेफिनेटली 30 से 35 से 40 साल का एक प्लान कर सकता है कि हम डायलिसिस करेंगे और अच्छी तरह जीवन जिएंगे। दूसरा पॉइंट, आज भी इंडिया जैसे देश में जहां कैडबर ट्रांसप्लांट प्रोग्राम डेवलप नहीं है, डोनर की अवेलेबिलिटी लिविंग डोनर्स में बहुत बड़ी समस्या है और ऐसे में ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबको जानना कि 100 में से 90 लोग अभी भी डायलिसिस ही कर पाते हैं, ट्रांसप्लांट कई कारणों से जो बताया गया नहीं कर पाते हैं। तो जब 100 में से 90 लोग हमारे लोग डायलिसिस पे आते हैं तो ये क्वेश्चन बहुत लाजमी हो जाता है और हमें अपने डायलिसिस सेंटर्स में सुधार की ज़रूरत है। हमारे अपने किडनी स्पेशलिस्ट के नंबर्स और डायलिसिस टेक्नीशियंस के नंबर, मशीन की अवेलेबिलिटी और कॉस्ट इफेक्टिवनेस को बढ़ाते जाना पड़ेगा, लोकली प्रोड्यूस करना पड़ेगा डायलाइजर्स, ट्यूबिंग्स और जो डायलिसिस से रिलेटेड चीज़ हैं जैसे आरओ सिस्टम्स, जिससे कॉस्ट उसकी नीचे आ सके, हमें फॉरेन इंपोर्ट्स पे डिपेंडेंट ना होना पड़े और धीरे धीरे करके हम इसकी क्वालिटी एंड बढ़ा सकते हैं। अब बात रही कि और हेल्थ मेजर्स को हमें जैसे बताया कि ईयरली या एक क्वार्टरली इंटरवल पे हमें पेशेंट का मॉनिटरिंग करना है, उनके हार्ट, लीवर, लंग और ब्रेन का न्यूरोलॉजिकली उनको देखते रहना है, क्योंकि ये सब factors kidney being a systemic disease सभी ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए जब तक सबको ठीक लेके नहीं चलेंगे तो केवल डायलिसिस से काम नहीं चलने वाला है। तो डायलिसिस तो एक इम्पॉर्टेंट मेजर है, लेकिन हमें व्यक्ति को स्वस्थ रखना है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। और जहाँ तक हमें लगता है कि आज इतने सालों के 25 से 30 साल के हेल्थ केयर सिनेरियो में एक्सपीरियंस के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि health is the only wealth. आप जब तक स्वस्थ नहीं हैं आपके सामने सभी संभावनाएं ख़त्म होने लगती हैं और एक समय व्यक्ति बहुत व्यथित हो जाता है और भगवान भरोसे हो जाता है। तो हम लोग भगवान के भरोसे तो हैं ही हैं, लेकिन हम लोगों को अपनी शक्तियों का पूरा सदुपयोग करना है और डरना नहीं है।